Hello and welcome to proxy Gyan. Proxy Gyan में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त, आपका एजुकेटर, आपका मेंटर Prakash Dwivedi, और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं lecture number eight. Lecture number eight के अंदर हम देखेंगे Acids Bases and Salts. ये दो पार्ट्स में रहेगा। Acids Bases and Salts के पहले मैं आपको basic समझाऊंगा। यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे जितने भी basic कॉन्सेप्ट हैं उनको देखेंगे, कोई भी पॉइंट हमारा छूटने ना पाए इसलिए हम डिटेल में देखेंगे। एक बार फिर से मैं आपसे बोलता हूँ, लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले आप लोग कॉपी और पेन साथ में जरूर रखिएगा, क्योंकि जो जो चीज़ें मैं आपसे बताता जाऊंगा उसको आप नोट डाउन करते हुए चलेंगे। आगे बढ़ते हैं। This is brief about me. आज हम देखेंगे Acids Bases and Salts. क्या होते हैं एसिड? आप लोगों ने काफी नाम सुना होगा। एसिड्स ये होता है, ये एसिड होता है, ये बेस होता है, ये सॉल्ट होता है। सॉल्ट तो आप जनरली देखते होंगे। अब हम देखेंगे कि लेक्चर, इस लेक्चर्स के अंदर आगे देखेंगे कि सॉल्ट्स कैसे बनते हैं, जो आप सॉल्ट्स घर में यूज करते हैं, NaCl जो आप यूज करते हैं नॉर्मली, अ, सब्जियों वगैरह में डालते हैं और, अ, खाने पीने में यूज करते हैं, वो कैसे बनते हैं, वो सारी चीजें हम इसके अंदर देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एसिड समझ आपको समझना होगा। I thought कि आप लोगों ने प्रीवियस लेक्चर को अच्छे से रिवाइज कर लिया होगा। यहाँ पे हम देखेंगे एसिड इज अ सबस्टेंस। देखिए समझना है आपको, acid is a substance that produce hydrogen ion, जो H प्लस आयन देता है। आयंस क्या होते हैं आपको पता ही होंगे, हमने प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस किए हुए हैं। तो जो भी H प्लस मतलब हाइड्रोजन प्लस आयन को देता है वो छोड़ देता है, टूट जाता है, जिससे वो कहलाता है एसिड। क्लियर हो गया? तो बस आपको ये चीज रट लेनी है, यहीं पे याद कर लेनी कि एसिड मतलब H प्लस आयन को देना, और कभी भी बेस की बात हो तो OH माइनस आयन को देना। हाइड्रोक्साइड से हाइड्रोक्साइड जो देता है वो क्या होता है, बेस होता है, और जो H प्लस आयन देता है वो क्या होता है, एसिड होता है। क्लियर हो गया? ये दो डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए। इसकी कुछ प्रॉपर्टीज आप लोग देख लीजिए। क्वेश्चन पूछा जाता है कि एसिड कैसा होता है या कौन सा एसिड है, इसमें से कौन सा बेस है, इस तरीके से आप लोगों से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जैसे कि जो भी एसिड्स होते हैं वो टेस्ट, उनका खट्टापन टेस्ट होता है, सोर टेस्ट होता है, तो खट्टा सा टेस्ट रहेगा। अ, जैसे कि आप ये लेमन्स वगैरह यूज करते हैं, ऑरेंज यूज करते हैं, तो उसके अंदर भी एसिड रहता है, लेकिन क्या वो एसिड आपको नुकसान पहुंचाता है? नहीं। तो वो कैसा एसिड है? Weak acid. तो आगे हम देखेंगे कि ये सर ये वीक एसिड क्या होता है, स्ट्रॉन्ग एसिड क्या होता है, ये सारी चीजें हम देखने वाले हैं। क्लियर हो गया? एसिड को अगर आप किसी मेटल के साथ रिएक्शन करवा देंगे, मतलब किसी मेटल में आप एसिड डालेंगे तो हाइड्रोजन गैस जो है निकलेगी। ये छोटा सा एक पॉइंट याद रखना है।
और इसके अंदर छोटी छोटी चीज़ें दी गई हैं, ऐसा कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको ये समझना, जैसे जेड एन जिंक एक मेटल हो गया, फिर एच सी एल हमने डाल दिया, एच सी एल एक एसिड है, तो क्या बन के निकल गया, हाइड्रोजन गैस निकल के आई, ये देखिए आप लोग, और Z N C L two zinc chloride, तो ये एक सॉल्ट है। क्लियर हुआ? आगे चलते हैं हम। अब कॉमन एसिड की बात करते हैं। देखिए यहाँ पे आपको समझना है कौन से कॉमन एसिड्स वगैरह हैं। आप लोग जो भी ड्रिंक पीते हैं जैसे कोका कोला, स्प्राइट, फैंटा, ये पेप्सी, इन सब के अंदर एसिड्स के कंटेंट प्रेजेंट रहते हैं। क्लियर हो गया पॉइंट? तो एसिड्स के कंटेंट इन सब में प्रेजेंट रहते हैं, लेकिन वो सभी वीक एसिड होते हैं कि आपको इतना ज़्यादा नुकसान नहीं पहुँचाते हैं। जैसे कि हम बात करते हैं सिट्रिक एसिड की, जो पहला सिट्रिक एसिड हमारा है, नाम याद रखना है कहाँ फाउंड होता है, ये क्वेश्चन ही आपसे पूछा जाएगा, यही पूछा जाएगा। ये आप जो मैं बता रहा हूँ ना, इसको याद कर लेना है। सिट्रिक एसिड कहाँ मिलता है ये आपको बताना, found in the citric fruits. अब citric fruit use as preservation के काम में आता है कि किसी चीज़ को बचा के रखने में कि वो ख़राब ना हो, तो बहुत टाइम तक बचा रहे, इसलिए सिट्रिक एसिड का यूज करते हैं। लैक्टिक एसिड कहाँ पर होता है, found in yogurt, yogurt procedure to muscles when they overwork. तो लैक्टिक एसिड जनरली क्या होता है कि आप लोग देखते होंगे कि एक आपके बॉडी के बायो में, वैसे आप ये पढ़ेंगे पर फिर भी मैं थोड़ा सा एक बता देता हूँ कि जनरली जब आप लोग काफ़ी मेहनत करते हैं, आपकी मसल्स ब्रेक होती है, तो उस टाइम पे कहीं पे भी जैसे हाथ में आपको दर्द हो गया, आप बहुत खेलने गए या आपने जिम कर लिया, कोई कुछ ज़्यादा वजन उठा गया, तो हाथ पैरों में जो दर्द होता है तो किसकी वजह से होता है, लैक्टिक एसिड वहाँ पे रिलीज होता है। ठीक है, तो ये एक छोटा सा पॉइंट याद रखना है। Acetic acid H C two H three O two, ये याद रखना है। और विनेगर में फाउंड होता है ये, यूज जैसे प्रिजर्वेशन के काम में आता है। Carbonic acid H two C O three, carbonic acid इसे phosphoric acid H three P O four होता है, जो कि सॉफ्ट ड्रिंक्स में पाए जाते हैं। क्वेश्चन अगर कल को पूछा गया कि सॉफ्ट ड्रिंक्स जो आप ये पीते हैं इसके अंदर कौन से एसिड्स पाए जाते हैं, तो आपको बताना है कार्बोनिक एसिड इसमें मिलते हैं और फॉस्फोरिक एसिड। क्लियर हो गया। हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है स्टमक वगैरह में हमारे जो पेट में पाया जाता है और डाइजेशन के काम में आता है एच सी एल। लेकिन एच सी एल जो हमारे पेट में पाया जाता है वो इतना टफ नहीं होता कि अब चीज़ों को जला दे, वरना आप देखते होंगे कि एसिड अटैक वगैरह आप लोगों ने सुना होगा कि पूरा जल जाता है, तो वो बहुत ज़्यादा कंसनट्रेटेड रहता है, वहाँ पे उनकी जो एसिड की जो पावर रहती है वो बहुत ज़्यादा रहती है, वो स्ट्रॉन्ग एसिड रहता है। तो हम हमारे जो पेट में मिलता है स्टमक में बहुत ही वीक एसिड रहता है। सोर इंटेस्ट देख लिया, एच प्लस आयन देखता है, ये देख लिया हमने। अब ये लिटमस पेपर क्या होता है, देखिए एक तरीके का पेपर होता है सिंपल, जो आपके पास पेपर है ना, इसी टाइप से एक अलग से पेपर आता है जनरली, उसे हम लिटमस पेपर कहते हैं। तो turn blue litmus to red, तो एक होता है ब्लू कलर का पेपर, एक रेड कलर का पेपर होता है। तो एसिड क्या करता है, ब्लू लिटमस पेपर को किसमें कन्वर्ट कर देता है, रेड में। जब आप अगर पता करना है कि एसिड है कि आप बेस है, तो आप उसमें क्या करिए, एसिड डाल दीजिए। जब एसिड डालेंगे तो क्या होगा, वो जो ब्लू पेपर है वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, रेड कलर में कन्वर्ट हो जाएगा। क्लियर हो गया? तो उसे हम एसिड कहते हैं, मतलब उसे हम एसिड कहेंगे जो भी कन्वर्ट कर देगा। तो ये जनरली क्या होता है, ये एसिड की प्रॉपर्टीज होती है, ये एक तरीके से बताने का कंडीशन होता है कि ये इंडिकेटर्स आप कह सकते हैं कि हम कैसे पता चलेगा कि दो कंपाउंड में एसिड कौन सा है। जो आज सपोज आपको बीकर में दे दिया गया है तो आपको कैसे पता चलेगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम पीएच वगैरह भी देखेंगे, पीएच क्या होता है, पावर ऑफ हाइड्रोजन, इसके लेस देन सेवन है अभी तक, बस ये याद रखना है। आगे मैं आपसे डिस्कस करूंगा तो घबराना नहीं है कि सर ये सेवन क्या होता है, ये पीएच, ये सेवन आप क्या बोल रहे हो, पीएच होता क्या है, और अगर वन हुआ तो क्या होगा, टू हुआ तो क्या हो गया, सर अगर सेवन से ऊपर हुआ तो क्या होगा। तो बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं, आगे हम सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। अब देखिए कुछ एसिड के मैं आपको फटाफट नाम बता देता हूँ, जैसे कार्बोनिक एसिड हो गई H two C O three, ये देखिए यहाँ यहाँ मिलना जाता है, सिट्रिक एसिड हो गई, और एस्कॉर्बिक एसिड जिसके अंदर विटामिन सी रहता है, जो खट्टापन आपका आता है वो इसी एसिड से आता है। किस एसिड से आता है? सिट्रिक एसिड से। लेमन्स वगैरह में और नींबू वगैरह, मतलब एक तरीके से ऑरेंज वगैरह में ये सारे एसिड्स पाए जाते हैं जो आपकी डे टू डे लाइफ में यूज होता है। अब तो आपको बस इतना याद रखना है कि जो आपके डे टू डे लाइफ में यूज होता है उन सभी एसिड्स में कौन कौन, मतलब उन सभी जो मटेरियल्स आप यूज करते हैं उसमें कौन कौन से एसिड्स या फिर बेसिस पाए जाते हैं। क्लियर हो गया? देखिए acids in every day life, acid जो है हर दिन के लाइफ में अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे देखिए कि एस्प्रिन एक दवाई होती है, तो इसमें आप एस्प्रिन के अंदर एसिटिलिक एसिड होता है। तो ये बस आपको ये याद रखना है कि किसके अंदर कौन सा एसिड होता है। एसिटिक एसिड कहाँ होता है? चीज़ वगैरह जो आप खाते होते हैं तो उसके अंदर एसिटिक एसिड पाया जाता है। मिल्क में जो है आपका सोर खट्टा जो मिल्क हो जाता है उसमें लैक्टिक एसिड पाया जाता है। क्लियर हो गया? तो मिल्क में कौन सा एसिड पाया जाता है? Lactic acid. Acid in the body, हमारी बॉडी के अंदर भी क्या एसिड मिलता है? यस, हमारी बॉडी के अंदर भी एसिड होता है। Heartburn cause by HCl from the stomach come back up to esophagus. तो हमारी बॉडी के अंदर, हमारे स्टमक के अंदर ये HCl एसिड पाया जाता है, पर ये जो एसिड रहता है वीक रहता है, इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं रहता है कि हमारे स्टमक को जला जला दे। तो याद रखिएगा जब जो स्ट्रॉन्ग एसिड होता है वो हमारी बॉडी को, चीज़ों को नुकसान पहुंचा सकता है, जला सकता है, हार्म कर सकता है। तो आप लोगों को थोड़ा इससे बच के भी रहना है। आप बात करते हैं bee sting and formic acid. जो आप लोग देखते होंगे कि मधुमक्खी जब एक तरीके से डंक मारती है तो उसका डंक क्यों इतनी तेज़ी से लगता है? आपको एक अराइज होता होगा क्वेश्चन माइंड में कि सर ये बताइए कि जो डंक मारते हैं वो इतना तेज जहर उसमें आखिर क्या रहता है कि हमारे बिल्कुल फूल आता है ये सब।
उसके पास एसिड रहता है, जो रहता है फॉर्मिक एसिड। तो जब वो फॉर्मिक एसिड वो क्या करती है, रिलीज कर देती है हमारी बॉडी के अंदर, तो उसकी वजह से, उस एसिड की वजह से हमको प्रॉब्लम होती है, उसकी डंक की वजह से प्रॉब्लम नहीं होती है। वरना आप लोग देखते होंगे, आप लोग सुई वगैरह भी लगवाते होंगे, थोड़ा बहुत से तो इतना सा तो कहीं भी चुभ जाता है तो इतना फ़र्क नहीं पड़ता होगा, कांटे वगैरह भी अगर लग जाते हैं तो इतना, लेकिन अगर वो कोई मधुमक्खी काट ले तो बहुत मतलब टाइम तक रहता है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो इसलिए इस चीज़ को आपको समझना है। क्लियर हो गया? आगे चलते हैं। कुछ और एग्जाम्पल हैं एसिड के, जैसे विनेगर हो गया, लेमन जूस हो गया, ऑरेंज हो गया, ऑरेंज जूस हो गया, कर्ड हो गया, टैमरिंड हो गई, एमिया हो गई, ब्लैक टी हो गई, एप्पल जूस हो गया, मैंगो हो गया, ग्रेप्स हो गया। तो ये सभी एसिड्स के एग्जाम्पल हैं। इसके अंदर, इन सब के अंदर एसिड्स पाए जाते हैं। तो आपको समझना है, मैं जो आपकी समझाने की कोशिश कर रहा हूँ इसमें, इसमें आपको बस साइंस की कैटेगरी से नहीं देखना है कि ये सारी chemistry है, हमको इसके chemistry के हिसाब से पढ़ना है, नहीं, बिल्कुल भी आपको इस तरीके से नहीं पढ़ना। आपको ऐसे पढ़ना है कि आप जनरली नॉलेज एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं कि किस चीज, किस चीज़ के अंदर कौन सा एसिड पाया जाता है। क्लियर हो गया? आगे चलते हैं। देखिए यहाँ पे आपकी सारी पिक्चर क्लियर हो जाएगी। इस चार्ट को चाहें तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, वैसे मैं ये शेयर कर दूंगा आप लोगों के साथ। तो इसको आपको जरूर याद रखना है क्या कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है स्टमक में कौन सा एसिड पाया जाता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, जिसको फॉर्मूला क्या है एच सी एल, हमने देखा। सल्फ्यूरिक एसिड क्या, कार की जो बैटरीज वगैरह होती हैं वहाँ पे सल्फ्यूरिक एसिड मिलती है। क्लियर हो गया? तो ये आपको याद रखना है, ये सल्फ्यूरिक एसिड कार की बैटरीज वगैरह में। देखिए ये दिख नहीं रहा अच्छे से तो मैं इसका बना देता हूँ। क्लियर हो गया? अब मैं बात करता हूँ इसके अंदर थर्ड नंबर पे नाइट्रिक एसिड। नाइट्रिक एक्सप्लोजिव जो मटेरियल होते हैं वहाँ पे नाइट्रिक एसिड मिलता है, जैसे बम वगैरह आप जो बनाते हैं। विनेगर के अंदर जो है एसिटिक एसिड मिलता है। आप विनेगर यूज करते होंगे घर पे तो उसके अंदर एसिड मिलता है एसिटिक एसिड। बस आपको सबके नाम याद होना चाहिए किसके अंदर कौन से एसिड फाउंड होते हैं, मिलते हैं। अगर आपको इतना याद है दैट मीन्स आप लोगों ने काफ़ी मेहनत कर ली, ये, ये लेक्चर आपका कामयाब हो गया। फिर आप जरूर से क्वेश्चन को सॉल्व करके आ पाएंगे। सोडा के अंदर कार्बोनिक एसिड हो गया और फ्लेवरिंग कॉमन एसिड हो गया, फॉस्फोरिक एसिड हो गया। फॉर्मिक एसिड के अंदर आंट स्टिंग जो चींटियां वगैरह भी काट लेती है उसके अंदर फॉर्मिक एसिड मिलता है। जनरली फॉर्मिक एसिड के जब हमारे बॉडी के अंदर जाता है तो जलन एक तरीके से पैदा होती है। आपको ये चीज़ समझ जैसे मधुमक्खी काटती है तो जलन होती है, चींटी काटती है तो जलन होती है। क्यों होती है? क्योंकि वो फॉर्मिक एसिड रिलीज करते हैं, लेकिन इतनी मात्रा में नहीं करते तो हमको बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाए। सिट्रिक एसिड, लेमन्स, ऑरेंज जो खट्टापन होता है, जो भी पदार्थ होता है वहाँ पे सिट्रिक एसिड मिलता है। लैक्टिक एसिड कर्ड वगैरह में जो दही वगैरह हो गई अगर, तो उसमें ये चीज़ मिलता है। ऑक्सैलिक एसिड हो गई, स्पिनच वगैरह में ऑक्सैलिक एसिड मिलता है। एस्कॉर्बिक एसिड कहाँ मिलता है? आंवला हो गया, सिट्रस फ्रूट वगैरह में एस्कॉर्बिक एसिड भी मिलता है। टार्टरिक एसिड क्या हो गया, टैमरिंड हो गई जो आप खाते हैं, और ग्रेप्स हो गया, अंगूर वगैरह, अनरिप हो गया, मैंगोस वगैरह, इन सब में टार्टरिक एसिड मिलता है। आई थॉट कि आप ये सारी चीज़ें लिख लेंगे, नोट डाउन कर लेंगे और इसको याद कर लेंगे। नेक्स्ट लेक्चर जब भी आप देखेंगे तो उससे पहले आपको ये सारी चीज़ें याद होनी चाहिए। ये आपका होमवर्क है, ठीक है। तो जब भी अगर आप होमवर्क को अच्छे से फॉलो करेंगे, मेरे स्टेप्स को फॉलो करेंगे, तो डेफिनेटली आपका एग्जाम निकलेगा। Chemistry का एक भी क्वेश्चन आपसे गलत नहीं जाने वाला। तो बिल्कुल घबराना नहीं है, बस आपको बस फॉलो करना है और आप जो है सॉल्व कर लेके जाएंगे सारी चीज़ें। क्लियर होगी पॉइंट। अब देखिए यहाँ पे नाइट्रिक एसिड का फॉर्मूला दिया हुआ है, आप देख लीजिए ये स्ट्रॉन्ग एसिड के अंदर आता है, मतलब ये जो एसिड्स होते हैं बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं। नाइट्रिक एसिड हो गया, हाइड्रोक्लोरिक एसिड हो गया, एच सी एल बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, सल्फ्यूरिक एसिड जो हो गया, H two S O four formula याद रखिए, इन तीनों का फॉर्मूला तो रट लीजिए आप, बहुत इंपॉर्टेंट है। नाइट्रिक एसिड लिख लीजिए इसको, बल्कि nitric acid H N O three, hydrochloric acid H C L, sulphuric acid H two S O four, strong acid हो गया। R acid have the many hydrogen atom, जो H प्लस आयन बहुत ज़्यादा रिलीज करता है, बहुत ज़्यादा देता है, उसे क्या कहते हैं, स्ट्रॉन्ग एसिड। क्लियर हो गया। जो कम करेगा उसे वीक एसिड कहेंगे। सिंपल सी चीज़ है, ऐसा कुछ घबराने की जरूरत नहीं है। और वीक एसिड क्या होगा, जैसे कि are the acid है द फीवर हाइड्रोजन एटम, जिसके पास कम हाइड्रोजन एटम रहेंगे वो क्या होगा, वीक एसिड हो गया। क्लियर हो गया। एग्जाम्पल देख लीजिए, acetic acid, boric acid, carbonic acid हो गया, सिट्रिक एसिड, ये सारे जो हो गए हमारे होते हैं वीक एसिड। अब देखिए जो हमारे ब्लड में पाया जाता है वो कौन सा एसिड है, कार्बोनिक एसिड है। क्लियर हो गया, तो इसको भी याद रखना है आपको। ये एक फिगर के माध्यम से आप देख सकते हैं, ये हो गया स्ट्रॉन्ग एसिड, ये हो गया वीक एसिड। मतलब एक तरीके से स्ट्रॉन्ग एसिड क्या करता है, हाइड्रोजन, ये छोटे छोटे हाइड्रोजन एटम है, इसको रिलीज कर दिया बहुत तेजी से और ये जकड़ के रखता है, ये छोड़ने नहीं देता हाइड्रोजन एटम को, तो इसलिए ये वीक होता है। तो जो नहीं छोड़ता है वो वीक होता है, जो छोड़ देता है, जो बोलता है भाई मजबूत तो वही रहेगा ना, जो बोलता है यार चलो ठीक है अमीर वही है, समझ लो ये अमीर है, इसके पास वो स्ट्रॉन्ग है, बहुत अमीर है, तो उसने सबको दान में दे दिया, और जो गरीब है वो अपने पास बचा के रख लिया। तो इस तरीके से आप याद कर सकते हैं। अब देखिए इसका यूजेस क्या क्या है, जैसे sulphuric acid use for the manufacture of fertilizers वगैरह बनाने काम आता है, अमोनियम सल्फेट, एक्सप्लोजिव पेंट्स वगैरह जो हो गए, आप लोग पेंटिंग वगैरह जो करते हैं, ड्रग्स वगैरह जो बनाने का, इन सब एसिड जो है इनका यूज होता है। नाइट्रिक एसिड का जैसे फर्टिलाइजर हो गया, एक्सप्लोजिव पेंट्स और ड्रग्स वगैरह में नाइट्रिक एसिड का भी यूज होता है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड का जो क्लीनिंग मेटल्स वगैरह आप जो साफ सफाई करते हैं, टैनिंग हो गया, प्रिंटिंग मटेरियल जो प्रिंटिंग प्रेस होती है, वहाँ पर इनका काफ़ी यूज़ देखने को मिलता है। बेंजोइक एसिड अगर आप बात करते हैं फूड प्रिजर्वेशन कि कभी-कभी आप देखते होंगे ना फूड को संभाल के रखते हैं, तो ये सारी चीज़ें जो है एसिड द्वारा ही किए जाता है। एसिटिक एसिड जो है फूड्स वगैरह में फ्लेवर डालने के लिए जो आप देखते हैं ना क्या सर ये फ्लेवर चाहिए हमको, ये वाला फ्लेवर डाल दीजिए फूड्स के अंदर, ये सारी चीज़ें कर दीजिए, ये ऐसा कलर आ जाए, ये स्वाद आ जाए, तो वो एसिटिक एसिड से होता है। क्लियर हो गया? चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक सिंपल से एग्जांपल कि हमने एच सी एल डाला जो कि एसिड था, तो H प्लस आयन रिलीज हो गया, सी एल माइनस आयन अलग से रिलीज हो गया। एन ए ओ एच जो कि एक बेस है, तो वो बेस क्या हो गया, ये खारा एक टाइप का होता है, साबुन जैसा आप लोगों ने अगर कभी टेस्ट किया, वैसे तो एक थोड़ा सा अजीब से आता है नहाते वक्त अगर कभी आप लोगों के मुंह में गया होगा तो जो खारापन आता है वो साबुन के अंदर होता है, एन ए ओ एच वो बेस होता है, ओ एच माइनस आयन ये रिलीज करता है। और एन ए सी एल क्या करता है, N A plus C L minus, N A C L क्या है, यहाँ पे सॉल्ट। देखिए हमने इसका एन ए ले लिया पॉजिटिव वाला पार्ट और इसका नेगेटिव वाला पार्ट, जो, जो एसिड का जो पार्ट है H प्लस को छोड़ दिया और एन, ओ एच को छोड़ दिया, तो H प्लस और ओ एच प्लस आपस में मिल जाएगा तो क्या बन जाएगा, एच टू ओ, दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन, और एन ए और सी एल मिल जाएगा तो क्या बन जाएगा, एन ए सी एल। तो ये क्या बन जाएगा हमारा, सॉल्ट बन जाएगा और पानी, सॉल्ट प्लस वाटर। तो अगर हम एसिड प्लस बेस करते हैं तो क्या बनता है, सॉल्ट प्लस वाटर। तो ये आपको समझना है। बेसिस की बात मैं करता हूँ तो यहाँ पे मैंने आपको समझाया हुआ है पहले ही कि बेस क्या होता है। यहाँ पे आपको समझना है ओ एच माइनस आयन को जो भी रिलीज करता है, रिलीज करता है, कोई भी कंपाउंड ओ एच माइनस आयन को रिलीज कर रहा है, दैट मीन्स वो क्या है, बेस है। क्लियर हो गया। अगर कोई बहुत ज़्यादा ओ एच माइनस आयन को रिलीज कर रहा है तो वो क्या हो जाता है, स्ट्रॉन्ग बेस हो जाता है। लेकिन अगर कोई बहुत कम कर रहा है तो वो वीक बेस हो जाएगा। क्लियर हो गया। आगे चलते हैं, कुछ इसके कॉमन बेस के एग्जाम्पल आप लोग देख लीजिए। जैसे कि यहाँ पे अमोनिया है, क्लीनिंग फर्टिलाइजर्स वगैरह, जो फर्टिलाइजर्स वगैरह में आप यूज करते हैं तो वो सारी चीज़ें क्या होती है, बेस, बेस ही होते हैं। सोडियम हाइड्रोक्साइड हो गया, use in soap, drains, cleaners, इन सब में यूज होता है। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, इन इंग्रेडिएंट्स फूड्स वगैरह, एंट एसिड्स वगैरह में इनका यूज किया जाता है। तो ये जनरल से यूजेस हैं, इसको आपको एक बार ध्यान में रखना है, इसको आप नोट डाउन करते हुए चलेंगे, पॉज कर लेंगे। अब इसका थोड़ा सा कड़वा सा टेस्ट होता है, बिटर टेस्ट होता है, सोपी टू टच होता है, मतलब एक चिकनाहट आता है सोपी, जिसे मैंने बताया ना सोप जैसे फीलिंग आती है इसको देख के वो करके। वाटर सॉल्युबल बेस और कॉल्ड अल्काइल्स जो होता है उन्हें, ये याद रखने की जरूरत नहीं है आपको, इतना ज़्यादा रेट में जाने की जरूरत नहीं है, बस ये समझ लीजिए कि अल्काइल कहा जाता है, इसका दूसरा नाम होता है। Turn red litmus to blue, तो रेड लिटमस को ये क-, किस में कन्वर्ट कर देता है, ब्लू में कन्वर्ट कर देता है। अगर रेड लिटमस एसिड क्या करता था, ब्लू को रेड में कर देता था, और ये क्या करता है, रेड को ब्लू में कर, कर देता है। तो ये आपको अच्छे से याद रखना है। ऐसा समझ लीजिए बेस जो है बी से स्टार्ट है, तो ये किस में कन्वर्ट करेगा, ब्लू में कन्वर्ट करेगा। इसको ब्लू पसंद है तो ये किसी भी चीज़ में डलेगा तो क्या कन्वर्ट कर देगा, ब्लू में, मतलब लिटमस में डलेगा तो क्या कर देगा, ब्लू में। इसका पीएच क्या होता है, सेवन से ग्रेटर होता है। पीएच हम आगे डिस्कस करेंगे, इसलिए पीएच के बारे में आपको घबराने की जरूरत नहीं है। आगे चलते हैं, एग्जाम्पल्स देख लेते हैं यहाँ पे, जैसे कि डिटर्जेंट हो गया, आपको मैंने पहले ही बताया था, baking soda, drain cleaner, antacid, बेस और ammonium soap, lime water, milk of magnesia, इन सब में बेसिस प्रेजेंट रहते हैं, पाए जाते हैं। क्लियर हो गया। एवरीडे लाइफ में आप कैसे यूज करते हैं, जैसे ड्रेन क्लीनर जी, आप जैसे आप ड्रेन क्लीनर आप जो अपने टॉयलेट्स वगैरह में यूज करते हैं तो इनमें बेस होता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड कंटेंट करता है। विंड विक्स एनएससी जो आप देखते हैं कांच वगैरह को साफ करने के लिए, इसमें बेस रहता है। देखिए जनरली क्या करता है, बेस क्लीनिंग एक्शन के काम में ज़्यादा आता है। सोप वगैरह हो गया, बेकिंग सोडा आप सोप वगैरह यूज करते हैं, ये बेकिंग सोडा वगैरह हो गया। और अबाउट बेस की अगर मैं बात करता हूँ तो बेकिंग सोडा टेस्ट सोर, जो खट, एक कड़वा रहता है, सोर रहता है, what is it taste, since it does not taste sour it means that has no acid in it. अगर कोई भी चीज़ खट्टा नहीं है इसका मतलब वो एसिड नहीं है। It is in bitter in taste, if you rub the solution between fingers it feels soapy touching. तो जब भी आप बेस को टच करेंगे तो सोपी जैसी फीलिंग आएगी, मतलब जैसे कि आप साबुन को टच करते हैं, सोप को टच करते हैं, वैसी फीलिंग आएगी आप अगर बेस को टच करेंगे तो। क्लियर हो गया, कड़वा सा टेस्ट आएगा अगर आप बेस को टेस्ट करेंगे तो। अब देखिए नेम ऑफ बेसिस, अब बेसिस कुछ नेम देख लीजिए, जैसे sodium hydroxide, soap, drain cleaner, इन सब में सोडियम हाइड्रोक्साइड मिलता है, इसको आपको रटना है, लिख लीजिए, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्लाइड्स है इस लेक्चर की। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड एंटासिड के अंदर पाया जाता है, एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड एंटासिड, डिओडोरेंट हो गया, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो हो गया लाइम वाटर के अंदर, अमोनियम हाइड्रोक्साइड विंडो क्लीनर जो वगैरह होता होता है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। देखिए सब में हाइड्रोक्साइड मिल रहा है, मतलब OH माइनस तो सब में प्रेजेंट रहेगा, जिसमें OH रहेगा वो वो क्या है, बेस है, और जिसमें H रहेगा वो क्या है, एसिड है। क्लियर हो गया ना। तो इस तरीके से याद रखना है आपको। तो अमोनियम हाइड्रोक्साइड के अंदर अमोनिया कॉमन बेस रहता है, तो ये आपको याद रखने होंगे। ये देखिए कुछ वीक बेस हो गए, कुछ स्ट्रॉन्ग बेस हो गए। जो वीक बेस जो है कम OH माइनस देते हैं और स्ट्रॉन्ग बेस जो हो गए बहुत ज़्यादा OH माइनस आयन को रिलीज करते हैं, तो ये आपको याद रखना है। इसके नाम दिए गए हैं, जैसे कि वीक के अंदर potassium carbonate, sodium carbonate, ammonia, ये सब आता है। स्ट्रॉन्ग बेसिस के अंदर क्या क्या आता है, sodium hydroxide, sodium phosphate, barium hydroxide, calcium hydroxide. देखिए स्टार्टिंग के नाम याद कर लीजिए, बाकी तो hydroxide, phosphate, hydroxide, hydroxide, phosphate, यही सारी चीज़ें लगती हैं, लगती है। मेनली जो है हाइड्रोक्साइड ही लगता है। अब देखिए यूजेस तो आप सभी लोगों को पता चल चुका होगा कि मैन्युफैक्चरिंग ऑफ सोप्स वगैरह बनाने में काम होता है, क्लीनिंग एक्शन में यूज होता है, हार्ड वाटर में न्यूट्रलाइज करने के लिए यूज होता है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, अल्कलाइन बैटरीज वगैरह में यूज किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ, यहाँ इसकी यूज की जाती है, कपड़े वगैरह साफ करने में। और आप घर के जो आपको बताया ना कि किस तरीके से यूजेस होता है, टॉयलेट्स वगैरह में आपके यूज होता है, कांच वगैरह साफ करने में, तो वहाँ पे किसका यूज होता है, बेसिस का ही यूज होता है। तो इसको आपको याद रखना है, ऐसा कुछ हार्ड एंड चीज़ नहीं है।
नेचुरल इंडिकेटर मतलब एक तरीके से कैसे पता चलेगा कि कोई भी चीज़ एसिड है या बेस है, तो अभी हमने बताया लिटमस पेपर से हम इसको जनरली पता लगाते हैं। तो यहाँ से अगर कोई बहुत ज़्यादा डार्क ब्लू दे रहा है तो हमें पता चल जाएगा वो क्या है, रेड लिटमस को अगर कोई बहुत ज़्यादा डार्क कर देता है ब्लू, डार्क ब्लू बिल्कुल दे दिया तो वो क्या हो जाएगा, मतलब वो स्ट्रॉन्ग बेस। अगर कोई हल्का ब्लू करता है तो वो वीक बेस है। अगर कोई रेड ब्लू में, ब्लू लिटमस में अगर रेड कर देता है तो क्या क्या हो जाएगा, वो एसिड है। लेकिन अगर आप यहाँ पे सोचिए सर, अगर एसिड को हम रेड लिटमस में डालेंगे तो क्या होगा, कुछ नहीं होगा, कोई कोई रिएक्शन नहीं होगा, चेंज नहीं होगा, क्योंकि सिर्फ बेस बेस ही रेड लिटमस को चेंज कर सकता है। क्लियर हो गया आपको पॉइंट। ये सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। अब एक अलग से मैं कुछ इस पेपर तो आपको बता ही चुका हूँ, टर्मरिक हो गया, चाइना रोज हो गया और फेनोप्थलीन, ये इनके नाम आपको याद रखना है, ये नेचुरल इंडिकेटर्स होते हैं। नेचुरल इंडिकेटर्स की अगर मैं बात करता हूँ, टर्मरिक मतलब एक हल्दी। आप लोगों ने जनरली देखा होगा जब आपके घर में आ, कभी कपड़े में अगर आपके हल्दी लग गई या फिर सब्जी वगैरह खाते वक्त आप वेजिटेबल्स जब खा रहे होते हैं तो कभी अगर आपके गलती से कपड़े में गिर गई या कहीं पे भी गिर गई तो यहाँ पे येलो येलो लग जाता है। फिर जब आप उसे साबुन से साफ करते हो तो क्या होता है, आप जनरली देखते होंगे वो क्या हो जाता है, रेडिश में कन्वर्ट हो जाता है। वो वहीं पे जब आप साबुन लगाएंगे तो मतलब क्या हो गया, बेस क्या हो गया, एसिड टर्मरिक के साथ हुआ रिएक्शन, तो वो क्या हो गया, हल्दी को किस चीज़ में, येलो को किस में कन्वर्ट कर दिया, रेड में। तो इस तरीके से ऑरेंज चीज़ और रेड में कन्वर्ट कर देता है। तो ये क्या होता है, नेचुरल इंडिकेटर कि उसमें बेस प्रेजेंट है। तो this is our final lecture, thank you very much for the discussion. कैसा रहा आपको बताना है, और अगर कोई भी डाउट होता है आपके मन में किसी भी प्रकार का कोई भी प्रॉब्लम्स है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। देखिए जो जो मैंने आपको बातें बताई हैं कि ये चीज़ें आपको याद करनी है तो उसको आप ज़रूर से ज़रूर याद करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम में, डायरेक्टली उसके ऊपर क्वेश्चन एसिड्स के नाम पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे पीएच क्या होता है, इस तरीके की जो भी आगे है सॉल्ट्स देखेंगे और पीएच देखेंगे और हमारा फाइनल लेक्चर कंप्लीट हो जाएगा। तो बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है, सारी चीज़ें मैं आपकी कवर करूंगा। So thank you very much for the discussion.